हेलो फ्रेंद्स वेल्कम तो माई यूट्यूब चानल और इस वीडियो में हम देखेंगे बैंक नप्टी का अनलिसिस फॉर टुमारो तो बैंक नप्टी ने आज लगबग 1260-70 पॉइंट का लगबग 1300 पॉइंट के रैली दी है और यहां हमने अच्छी खासी शॉट कोरिं देखें लोवर लेवल से हम क्लोज हुए 3.5 परसेंट गेन के साथ 38200 के आराओं और यहां देखते अभी चार्ट पे कैसा अधिक रहा है बैंक निफ्टी तो शुरू करते हैं वीकली चार्ट से तो वीकली चार्ट पे आप देख सकते हो हम जो है तो लोवर लेवल से अच् कैंडल बनती होए दिखेगे यह संकेत देती है कि यहां जो है तब बुल्स का परड़ा भी भारी हो चुका है और यहां से शॉट को रिंग आगे भी कंटिनी हो सकती है मगर अभी हम लॉंग टम चार्ट पे अभी इंडिकेटर वाइस बेरिश है तो यहां उपर के लेवल क तो डेली चार्ट पे आप देख सकते हैं कि हमने सुपर ट्रेंग तोड़ दिया था और वो रिजेक्ट हो चुका है अब हम जो है तो फिर से 39,250 के लेवल के लिए बढ़ रहे हैं यहां जो है तो कम से कम 39,000 से लेकर 39,200 के लेवल ऐसे टार्गेट आ सकते हैं और यह जो ठीड़ बड़े अब आ प्राहरा फिर बड़े रिडर तो वो शॉट कवर कर रहे है जो ना जा सकते हैं वह फिर बड़े तो मार्केट पर बायार्ण डिपस रहेगा और मुझे लगता ही कि 39,000 से लेकर 39,200 के लिए हमें बैक नेटी में देखने को मिल सकते हैं अभी देखत यहां हम जो है तो लगबग प्योट को जो आवरली इस वीक के लिए आवरली प्योट है तो उसको टच करने के लिए जा रहे हैं और यहां मुझे लगता है कि यह जो रैली है यह कंटीनिय हो सकती है थोड़ा सा करेक्शन अगर आता है तो वह बाइंग ऑपरचनेटी रहे हमारा जो stop loss रहेगा वो 37,300 के नीचे रहेगा और जो टार्गेट बनेंगे हमारे तो टार्गेट रहेगा हमारा जो फाइनल टार्गेट रहेगा वो रहेगा 39,000 से लेकर 39,200 के तो अच्छा खासा रिस्क रिवाड है दो सो तीन से पॉइंट कर stop loss है और देड़ से दो अज करने का ही सोचेंगे ना की सेलिंग करने का और यहां और यह जो ट्रेड रहेगा यह एक से दो दिन की हिसाबसे रहेगा तो उस तरह से आपको ट्रेड करना आए क्योंकि यह हो सकता है कि इतने बड़ी रैली के बाद हम थोड़ा सा कंसोर से करे और फिर परसो के दिन जो है या फिर फ्राइडे की दिन हमें रैली देखने को मिल सकती हैं तो उस तरह से आपको पोजिशन बनानी होगी एक से तीन दिन के व्यूट के साथ आप्षिन ट्रेडर जो है तो एट दबनी ओप्षिन जो है तो 37500 का जो कॉल अप्षिन है उसको हम दिपस पर बाय करना पसंद करेंगे यह मन्तली एकसपाइरी की महीं बात कर रहा हूं ना कि वीक्ली एकसपाइरी तो इसमें आप में डिपस पर बाय करना तो फिर 38000 का जो कि अगर बाइंक निफ्टी का उसको अगर बैंक निफ्टी थर्टी सेवन तोजन फाईंड़ के और आता है तब उसमें एक्टिवलेशन स्टार्ट करना है और उसमें हमें लगभग 2x गेंस देखाई सकते हैं अगर बैंक निफ्टी 39,200 के लिए उल की तरब जाता है तो इसी तो आप banknetty में देख सकते हो कि अभी तक gap फिल नहीं हुआ है जो गयाप का लेवल है और 38500 है और उपर का भी जो एक gap है वो अभी तक बाकी है जो 38900 के आरून था तो दो gap अभी भी बाकी है तो शायद ये जो rally है ये दोनों gap फिल करने के बाद direction लेगी तो ये shot covering rally है ना कि buying मिल रहा है तो आप बिल्कुल निकल जाहिए प्रॉफिट बुक कर लीजिए इसमें मुझे लगता है कि यह शॉट को रिंग रैली एक बार खतम होने के बाद हमें पता चले गा कि मार्केट सस्टेन करने वाला है या नहीं हो सकता है कि यह पुरा होने के बाद फिर से नए करें अगर आपको मेरे वीडियो पसंद दे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब के बाकी लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी एंड थैंक यू पर वाचिंग इस वीडियो रिंड राइस अप्डेशन अब्स न पसंद प्डेट